हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो नेक्स्ट नायर सिटी सी यूटूब चैनल सो आज के वीडियो में हम जानेंगे ट्रेंड कैंसलेशन पर रिफंड क्लेम के आसान स्टेप्स इसकी बारे में और जाने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसमें टेल्स भी समझाया हैं आप उ रूप दिया है और प्रतीक्षा सुचीबर्ट टिक्टो की बुकिंग के लिए पुष्टी करन भविश्वानी जैसी कुछ उपयोगी सुविधाय जोड़ी है आप क्या करेंगे यदि आपको पता चले कि जिस ट्रेन में आप अगली सुबर सवार होने वाले थे वह ट्रेन सकते हैं अगर आपने कार्व से अपने टिक्कित किया है तो आप उसी से फार्म के माध्ययों से रद्डिविधा अनुरुद्ध दर्श कर सकते है एक साधारनन रद्डिकरांट फॉर्म भर आपके नगत मिराशत कर सकते है यह आमफर्म रिसरवेशन के साथ अफ anterior booking पर थे हो सकता है कि आप ऐसा करने में सक्षम ना हो यह चैनल टिकेट बुकिंग के लिए रेलवे एक ओनलाइन सुविधा प्रदान करता जिससे उप्योग करता अपने रद किये गए टिक्टो की धनवापसी इस्तिती का पता लगा सकते हैं इस सुविधा का उप्योग इंडियन रेल की वेबसाइट रिफर्ण इंडियन रेल.gov.in के माध्यम से किया जा सकता है यदि यात्रियों ने अपने टिकेट रद कर दिये हैं तो वे धनवापसी के अनुरोध की इस्तिती जानने के लिए निर्दिश्ट फील्ड में यात्री नाम रिकॉर्ड पीनर संख् दर्च कर सकते हैं आईए अब जानते आप कैसलेशन रिफर्ण के लिए क्लेम कैसे कर सकते हैं आपको इसके आधिकारिक वेबसाइट इंडियन रेल.gov.in पे जानना होगा इसके बाद उप्योग करता को चेक रिफर्ण स्टेटस विकल्प का चायन करना होगा और अपना पी अब आपसे की स्थिति का पता लगाने का यह एक आसान तरीका है यदि आप ट्रेन से चुक गए है तो आप आप IRCTC पोर्टल से भी TDR अनुरोद दर्च कर सकते हैं I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी एसी रेलवे से रिलेटेड और इंफर्मेशन जानने के लिए एक्सचन IRCTC यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स वाचिंग इस वीडियो